अब शराब पीकर या फिर मोबाइल से बात करते समय ड्राइविंग करना आपके लिए महंगा साबित हो सकता है। सड़क हादसों पर लगाम लगाने के लिए सरकार अब सख्त कदम उठाने जा रही है। इसके अलावा परिवहन और यातायात विभाग में व्यापक भ्रष्टाचार को रोकने के लिए कई कदम उठाने की योजना बनाई गई है। इस बाबत मोटरयान विधेयक में तमाम उपाय किए गए हैं। लंबी जद्दोजहद के बाद ये विधेयक दोनों सदनों में पारित हो चुका है। राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद यह कानून अमल में आ जाएगा। आपको बता दें, नए कानून में शराब पीकर वाहन चलाने पर दो हजार रुपये की जुर्माना राशि को बढ़ाते हुए इसे दस हजार रुपये कर दिया गया है। वहीं मोबाइल फ़ोन पर बात करने पर एक हजार की जगह पाँच हजार का जुर्माना देना होगा। बिना लाइसेंस वाहन चलाने पर पाँच सौ की जगह पाँच हजार रुपये का जुर्माना देना होगा। इसके अलावा रेड लाइट जंप करना या सीट बेल्ट नहीं बांधने पर एक हजार रुपये तक का जुर्माना हो सकता है। मोटरसाइकिल पर बिना हेलमेट पहने पकड़े गए तो आपको एक हजार रुपये भरने होंगे। इतना ही नहीं, नाबालिग के वाहन चलाने पर उसके अभिभावक को पच्चीस हजार रुपये का दंड भी देना होगा। साथ ही उन्हें तीन साल की सजा का भी प्रावधान है। पीड़ित की मौत की स्थिति में अब दस गुना क्षतिपूर्ति का प्रावधान किया गया है। सभी अपराधों में जुर्माने की राशि में हर साल दस फीसदी का इजाफा किया जाएगा। सड़क दुर्घटना में मौत के मामले में वाहन चालक को दो साल की जगह सात साल की सजा होगी, जबकि hit and run मामले में जुर्माने की राशि पच्चीस हजार से बढ़ाकर दो लाख रुपए होगी।